Mumbai में महिला की गोली मारकर हत्या, पुलिस ने अड़तालीस घंटे में कातिल बाप बेटे को किया गिरफ्तार। Mumbai में शनिवार को एक झगड़े के बाद महिला की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी, जिसके बाद इलाके में सनसनी मच गई थी। चौदह पुलिस टीमों की मदद से महज अड़तालीस घंटे में हत्यारे बाप बेटे को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस ने बताया कि आरोपियों के खिलाफ पहले से ही थाने में कई मामले दर्ज हैं। मुंबई के मानखुर्द इलाके में शनिवार की शाम एक महिला की गोली मारकर हत्या कर दी गई, जिससे इलाके में सनसनी फैल गई। पुलिस ने अब महिला की हत्या में आरोपी बाप बेटे को गिरफ्तार कर लिया है। मुंबई के जोन सिक्स के डी सी पी के मुताबिक दोनों आरोपियों को पकड़ने के लिए चौदह टीमों का गठन किया गया था। इसके बाद सोमवार की सुबह दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया। दरअसल मृतक और आरोपी दोनों पड़ोसी हैं और पिछले तीन महीने से दोनों परिवारों के बीच झगड़ा चल रहा था। पुलिस के मुताबिक दोनों परिवार एक दूसरे के खिलाफ कई शिकायतें दर्ज करा चुके थे। शनिवार उनतीस अप्रैल की शाम को भी दोनों परिवारों के बीच झगड़ा हुआ, जिसके बाद आरोपी सोनू सिंह और उसका बेटा आतिश सिंह हथियार लेकर पहुंच गए। बाप बेटे ने झगड़ा करने के बाद फरजाना नाम की एक महिला की गोली मारकर हत्या कर दी और मौके से फरार हो गए। इस घटना का सी सी टी वी फुटेज भी सामने आया था, जिसमें साफ तौर पर दिख रहा था कि एक आरोपी तलवार से हमला करता है, जबकि दूसरा महिला को गोली मार देता है। घटना के बाद वहां अफरा तफरी मच गई थी। आरोपी बाप बेटे पर कई मामले पहले से दर्ज हैं। फिलहाल पुलिस दोनों से पूछताछ कर रही है। मुंबई पुलिस के डी सी पी हेमराज राजपूत ने कहा कि दोनों आरोपियों को पकड़ने के लिए चौदह टीमों का गठन किया गया था, जिसके बाद दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया। आरोपियों पर पहले से हत्या की कोशिश, बिजली चोरी जैसे मामले दर्ज हैं।